Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। और यहाँ पर हम इम्पॉर्टेंट जो idiom and phrases हैं for Allahabad high court R O A R O exam वो करने वाले हैं। तो पहला है act of God. Act of God का मतलब क्या होता है? A result of natural forces. Natural forces के द्वारा जो कोई घटना की जाती है उसे बोलते हैं एक्ट ऑफ गॉड। ठीक है, वह दुर्घटना जो रोकी ना जा सके, जो भगवान के द्वारा कर दी गई हो। ठीक है, अगला है एडमंस वाइन और एल। तो इसका मतलब क्या होता है कि ऑर्डिनरी वाटर, साधारण जो पानी होता है उसको बोलते हैं एडम्स वाइन। ठीक है, चलिए अगला है अल्फ़ा एंड ओमेगा। तो अल्फ़ा एंड ओमेगा का मतलब होता है बिगिनिंग एंड एंड, शुरू एंड अंत। ठीक है, अल्फ़ा एंड ओमेगा। चलिए अगला है फॉर गुड एंड ऑल। इसका मतलब होता है for ever. Good and all का मतलब होता है फॉर एवर, मतलब सदा के लिए, जो हमेशा रहे, तो वो क्या है? फॉर गुड एंड ऑल, अच्छा और सभी के लिए और हमेशा हो। चलिए अगला है फार एंड वाइड। तो इसका मतलब होता है एवरीवेयर एंड मैनी प्लेसेस, मतलब कि दूर दूर तक, हर जगह हो और बहुत सी जगह हो, फार भी है और वाइड भी है। चलिए अगला है कैरी वेट। तो कैरी वेट का मतलब होता है टू हैव इन्फ्लुएंस, प्रभाव रखना। मतलब कि आप देखते होंगे कि कैरी वेट का मतलब क्या होता है कि वजन है, तो आपकी बात में कोई वजन हो, कैरी वेट मतलब प्रभाव रखना। चलिए अगला है an afternoon farmer. Afternoon farmer का मतलब होता है अ लेजी पर्सन। किसान कैसा होना चाहिए? किसान एकदम ऐसा होना चाहिए जो मेहनती हो, और अगर मेहनती नहीं है तो वो किसान ही नहीं है। तो यही ईडियम से आप समझ सकते हैं कि आफ्टर आफ्टरनून फार्मर कि मतलब दोपहर बस का फार्मर है, दोपहर में देखेगा खेत और बस चला आएगा, सुबह शाम देखना ही नहीं है, तो काहे का किसान। तो समझ गए होंगे आप, आफ्टरनून फार्मर मतलब लेजी है, जबकि किसान को कैसा होना चाहिए, सुबह भी देखे, दोपहर भी देखे, शाम भी देखे। ठीक है, तो ऐसे आप रिलेट करके इन्हें समझिए। अगला है बॉडी एंड सोल। तो बॉडी एंड सोल का मतलब होता है पूरी तरह से, मतलब आत्मा और शरीर दोनों प्रेजेंट हो। ऐसा ना हो कि आप सोच कहीं और रहें, ख्यालों में कहीं और रहें, शरीर यहाँ है, तो पूरी तरह से होना चाहिए, मतलब होली या फिर इंटायरली। अगला है beat to pulp. Beat to pulp मतलब to hit someone hard until they are seriously injured. तब तक किसी को पीटते रहना जब तक कि वो बिल्कुल सीरियसली इंजर्ड ना हो जाए, मतलब कि बुरी तरह पीटना। तो बीट टू पल्प, पल्प जानते होंगे, गूदा बोलते हैं, जैसे कि आम का होता है, तो आम का गूदा होता है, अगर उसको पीटेंगे मतलब तो वो क्या होगा, बिल्कुल बहने लगेगा। तो क्या कह सकते हैं कि इतना पीटना कि वो बिल्कुल घायल हो जाए, खून छोड़ दे। चलिए अगला है hale and hearty. Hale and hearty का मतलब होता है हेल्दी, स्वस्थ एकदम, हेल एंड हार्टी। चलिए अगला है नुक एंड क्रेनी। तो नुक एंड क्रेनी का मतलब होता है every part of a place, हर स्थान पर, हर जगह हो, कोई चीज़ क्या हो, हर जगह पर हो, मतलब नुक एंड क्रेनी। अगला है make off with. Make off with का मतलब होता है टू रन अवे, कोई वस्तु आदि लेकर भाग जाना, तो इसको बोलते हैं make off <coughs> sorry make off make off with.
अगला है वील एंड वो। तो वेल एंड वो का मतलब होता है सुख और दुख, यानी कि हैप्पीनेस एंड सॉरो, ठीक, याद रखिएगा इन सभी एग्जाम्पल जितने भी आपको बताए जा रहे हैं। अगला है अप इन आर्म्स। तो अप इन आर्म्स का मतलब होता है लड़ने को तैयार, एकदम आर्म्स आपने क्या है तैयार रख लिए हैं, ऊपर हैं, तो इसका मतलब क्या है to be very angry and make a great protest, लड़ने को एकदम तैयार हैं। अगला है to open the ball, ball को ओपन कर देना मतलब कि शुरू कर देना, टू बिगनिंग शुरू करना। अगला है नॉट बॉर्न यस्टरडे, मतलब कि जो क्या है not ignorant like a child, मतलब कि ना समझ नहीं है, मूर्ख मत समझो। नॉट बॉर्न यस्टरडे, जिसे आसानी से मूर्ख ना बनाया जाए, ना बनाया जा सके, मतलब कि वो समझदार है, तो not ignorant like a child. जैसे कि आप एग्जाम्पल में भी देखते होंगे कि एग्जाम्पल दिया जाता है कि आप तो ऐसे समझ रहे हैं जैसे हम कल ही पैदा हुए हैं, इसका मतलब है कि हम कल पैदा नहीं हुए हैं, मतलब कि हमें सारी चीज़ की जानकारी है, तो हम कोई मूर्ख नहीं है, बच्चे नहीं है, ठीक है, तो नॉट बॉर्न यस्टरडे। नेक्स्ट है take to heart. Take to heart का मतलब होता है कोई चीज़ दिल में ले लेना, to to think seriously about criticism और एडवाइस। किसी ने आपकी बुराई कर दी या आपकी कुछ चीज़ें बता दी आपको कि आप ये गलत करते हैं या ऐसा है, तो आप उसको दिल में ले लिए कि अरे वो तो हमारे बारे में ऐसा सोच रहा है या ऐसा सोचता है, तो उसे दिल पे ना लिया करिए, तो इसे बोलते हैं दिल से लगा लेना, मतलब टेक टू हार्ट। चलिए अगला है to keep the ball rolling. तो इसका मतलब होता है कि प्रोसीडिंग सक्सेसफुली, सफलतापूर्वक आगे बढ़ना, ठीक है। तो to keep the ball rolling, आपको अपनी जो बॉल है वो रोल करते ही चले जाना है। जैसे कि आपको अगर Allahabad high court R O A R O का एग्ज़ाम निकालना है तो आपको अपनी जो बॉल है यानी कि स्टडी है वो लगातार करते रहना है, बॉल को लगातार ढूंढाते रहना है, ठीक है, रोल करते रहना है, तभी आप सफलता पा सकते हैं। अगर नहीं करेंगे तो आप क्या है नहीं पा सकते हैं और कोई और पा जाएगा। चलिए अगला है in a person's shoe. <coughs> In a person's shoe यानी कि इन प्लेस ऑफ समथिंग, किसी चीज़ के या किसी के स्थान पर। पर्सन शू का मतलब हुआ किसी के स्थान पर। वैसे मीनिंग लेंगे तो कुछ और निकलेगा इसका अर्थ, लेकिन ये पता है आपको इडियम एंड फ्रेजेस हैं, इनका एक फिक्स मीनिंग होता है। तो क्या होता है इन अ पर्सन शू का मतलब कि in a in place of something. चलिए अगला सवाल है reduce to ashes. Reduce to ashes का मतलब होता है टू गो टू वेस्ट, मतलब जलकर राख हो जाना। रिड्यूस टू एसेस मतलब इतना कम हुआ कि राख हो गया कोई चीज़, समझ लीजिए कि आपके पास कोई चीज़ बहुत कीमती थी या बहुत थी, लेकिन इतना कम कम होते होते वो क्या हो गया, राख हो गया, मतलब कि बिल्कुल ख़त्म हो गया। तो टू गो टू वेस्ट, बिल्कुल जलकर राख हो जाना। अगला है रिड्यूस टू स्केल्टन। रिड्यूस होके क्या हो जाना, स्केल्टन हो जाना, हड्डी हो जाना एकदम। बोलते हैं ना कि तुम तो यार बिल्कुल कंकाल हो गए हो, मतलब कि बहुत पतले दुबले हो जाना। तो टू बिकम वेरी वीक, यानी कि बहुत कमज़ोर हो जाना। अगला है टू हैव अ वॉइस, तो वॉइस, हैव अ वॉइस मतलब इंक्वायरी या फिर पूछताछ। चलिए अगला है to have a windfall. To have a windfall का मतलब क्या होता है? अचानक धन मिल जाना, टू गेट मनी सडनली। आप देखते होंगे कि हम बोलते हैं कि छप्पर फाड़ के मिल जाए, तो छप्पर फाड़ के मिल जाए या विंडफॉल हो जाए, सेम चीज़ है, ठीक है। टू हैव अ विंडफॉल मतलब अचानक धन मिल जाना। चलिए अगला है योमैंस सर्विस। योमैन सर्विस का मतलब है अच्छा कार्य। योमैन मतलब शायद ब्रिटेन में ही इसको फार्मर बोलते हैं, तो बार फार्मर कैसा काम करते हैं? अच्छा काम करते हैं, तो गुड एंड यूजफुल सर्विस, अच्छा काम। अगला है to catch red handed. Red handed पकड़ जाना मतलब रंगे हाथ पकड़ जाना, मौके पर पकड़ जाना, ठीक है। To discover one doing illegal things, आप कोई गलत काम कर रहे हैं और आप पकड़े गए। अगला है टू एंड इन स्मोक, इसका मतलब होता है असफलता या समाप्त हो जाना, कम टू नथिंग, ऐसी चीज़ पे पहुंचे जहाँ पे कुछ नहीं था, तो टू एंड इन स्मोक, धुएं में पहुंच गए आप, ठीक है, तो धुएं में क्या मिलेगा? कुछ नहीं। अगला है टू गेट विंड ऑफ, इसका मतलब होता है खबर लगना, मतलब पता चल जाना। To hear a piece of information, कोई चीज़ पता चल गई, तो टू गेट विंड ऑफ। अगला है हाई टाइम। हाई टाइम का मतलब क्या होता है? उचित समय। और आप एक जो सेंटेंस है वो भी जानते होंगे, यूज़ किया जाता है structure, it is high time, और इसके बाद आपको पता है कि पास्ट टेंस यूज़ करते हैं, ठीक है। तो something should be done immediately और वेरी सून, मतलब उचित समय है ये करने का। जैसे अभी आपके लिए हाई टाइम क्या है? पढ़ाई करने का, और ये क्या है? बिल्कुल हाई टाइम है, अगर अभी नहीं करेंगे, उचित समय है अभी, और अभी नहीं करेंगे तो सिलेक्शन फिर नहीं होगा। चलिए अगला है क्रोकोडाइल टीयर्स। तो क्रोकोडाइल टीयर्स से आप समझ ही रहे हैं घड़ियाली आंसू, यानी कि झूठे आंसू, false and pretended display of grief. चलिए अगला है कैपिटल पनिशमेंट। कैपिटल पनिशमेंट का मतलब होता है मृत्यु दंड, death and punishment. Next a fair weather friend. Fair weather friend का मतलब होता है झूठा मित्र, मतलब कि जो फेयर वेदर, जब मौसम खुला खुला हो तभी आपका दोस्त हो, और जब आपके जीवन पे बादल मंडरा रहे हो, यानी कि कठिनाई हो, परेशानी हो, तो वो आपको छोड़कर चला जाए, तो ऐसे मित्र को क्या बोलते हैं? झूठा मित्र, यानी कि फॉल्स फ्रेंड। तो फेयर वेदर फ्रेंड है, केवल अच्छे अच्छे सुख सुख का साथी है, दुख में साथी नहीं है। अगला है a man of letters. A man of letters मतलब ऑथर या फिर स्कॉलर, जो साहित्य परिचित व्यक्ति होता है, तो लेटर्स का वो क्या है? मैन है। चलिए अगला है अब बर्निंग क्वेश्चन। बर्निंग क्वेश्चन मतलब क्या होता है? महत्वपूर्ण प्रश्न, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो a question which is important and invites discussion, तो ऐसा क्वेश्चन जो बहुत ही महत्वपूर्ण हो, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि एग्जाम के लिए कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं जो आप देखते होंगे टॉप फिफ्टी, टॉप हंड्रेड, है ना, या कोई ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो लगभग लगभग हर एग्जाम में पूछ ही लिए जाते हैं, तो वैसा क्वेश्चन क्या कहलाएगा? बर्निंग क्वेश्चन। चलिए, वैसे ये भी अपने आप में एक बर्निंग क्वेश्चन है जो एग्जाम में आ सकता है।
अगला है अ बर्ड ऑफ पैसेज। तो a bird of passage means होता है a person who does not stay in a place for very long, एक जगह न ठहरता हो, ठीक है, चंचल हो, एक जगह न ठहरे। तो अ बर्ड ऑफ पैसेज का मतलब होता है जो यहाँ वहाँ चलता फिरे फिरता रहे, चंचल हो। अगला है a beast of burden. Beast of burden मतलब होता है a large animal for carrying heavy loads, बोझ उठाने वाला जो जानवर होता है वो क्या होता है, गधा, है ना, तो बीस्ट ऑफ बर्डन। नेक्स्ट है an old hand. An old hand का मतलब होता है कि एन एक्सपीरियंस्ड पर्सन, बूढ़ा हाथ है, बूढ़ा का मतलब ओल्ड मतलब यहाँ पुराने से है, तो पुराना हाथ है मतलब कि स्किल है उसके हाथ में पहले से, तो अनुभवी व्यक्ति। तो ये थी आज की आपकी क्लास, मिलते हैं कल नई क्लास के साथ। Thank you. और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। Thank you.